हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल EnD GURU में, जहां पर मैं Class 10th के Maths से रिलेटेड क्वेश्चन लाता रहता हूं। तो आज मैंने Class 10th के Maths से चैप्टर वन का एक्सरसाइज वन पॉइंट टू से क्वेश्चन नंबर फोर लिया है। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है। Given that H C F of three hundred six and six fifty seven equal to nine, then find the L C M of three hundred six and six fifty seven. हमें दो नंबर दे रखे हैं, that is three hundred six and six fifty seven, उनका हमको एच सी एफ दे रखा है नाइन, तो हमें उन्हीं दो नंबर का एल सी एम फाइंड करना है। तो क्या होगा एल सी एम, तो चलिए देख लेते हैं। The two numbers are equal to three hundred six and six fifty seven. We need we need to find the L C M of three hundred six and six fifty seven. हमें ये दो नंबर गिवन है three hundred six and six fifty seven, हमें इन्हीं का एल सी एम फाइंड करना है। तो चलिए देख लेते हैं। We know that we know that L C M into H C F equal to product product of two numbers product of two numbers. हमें पता है कि L C M into H C F equal to product of two numbers होता है। देयरफॉर हम एल सी एम को एक्स मान लेते हैं। Therefore let L C M equal to x, हमने एल सी एम को एक्स मान लिया। सो एक्स इंटू एच सी एफ हमारा नाइन है, ये रहा दोस्तों नाइन गिवन है, एच सी एफ हमारा नाइन है। Therefore so x into nine equal to product of two number. हमारे पास दो नंबर कौन कौन से, तो three hundred six x six hundred fifty seven है, three hundred six into six hundred fifty seven, यहाँ पे नाइन मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा। X equal to three hundred six into six fifty seven upon में नाइन, काट लेते हैं, नाइन वन जा नाइन, नाइन थर्टी ट्वेंटी सेवन, nine four जा थर्टी थर्टी फोर आया। X equal to thirty four into six fifty seven. हमें सिंपली एक्स निकालने के लिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होगा, तो चलिए मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। तो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन को थर्टी फोर से मल्टीप्लाई, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर फाइव जा twenty, twenty two, four से twenty four, twenty six, three seven जा ट्वेंटी वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सेवनटीन, थ्री सिक्स जा एटीन, एक नाइनटीन। ऐड कर लेते हैं एट थ्री थर्टीन टू एक two one three twelve two. तो हमारा एक्स की value I twenty two thousand twenty two thousand three hundred thirty eight. तो हमने जैसे कि हमने एल सी एम को एक्स माना था, हमने जैसे यहाँ पे let L C M equal to x, तो हमारी एक्स की value twenty two thousand three hundred thirty eight आई है। तो that is L C M equal to x equal to twenty two thousand three hundred thirty eight. तो हमारा एल सी एम आया twenty two thousand three hundred thirty eight. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों का शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो रिगार्डिंग तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसको अगली वीडियो में सॉल्व करूंगा। तो चलिए दोस्तों बाय बाय, और हाँ चैनल को subscribe करना भी ना भूलें और बगल वाले प्रेस बेल आइकन को क्लिक करें। तो चलिए दोस्तों बाय बाय।